स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि आफ्टर BCA या फिर BSc best career क्या है। तो आज हम इस करियर के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो आज हम देखेंगे विप्रो के बारे में। विप्रो एक प्रोग्राम प्रोवाइड करती है जिस प्रोग्राम का नाम है Wipro WILP। WILP मतलब वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम है। इसका मतलब आप इसमें जॉब के साथ साथ हायर एजुकेशन भी कर सकेंगे। तो आज इसी प्रोग्राम के बारे में देखेंगे कि Wipro WILP क्या है, इसका सैलरी क्या है, इसका क्वालिफिकेशन क्या है, इसका एग्ज़ाम कैसा कैसा होता है और इंटरव्यू अगर क्रैक करना है तो कैसे करेंगे। पहले देखते हैं विप्रो के बारे में कि विप्रो क्या है। विप्रो एक इंडियन मल्टीनेशनल कंपनी है जो कि इंडिया का लगभग 9th rank करती है एम्प्लॉय में। इसमें बहुत सारा एम्प्लॉय है। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटका में है और इसका बहुत जगह है, जैसे कि ऑफिस इसका पुणे है, मुंबई है, कोलकाता है। तो ये हो गया कंपनी के बारे में जो कि एक लीडिंग कंपनी है। और देखते हैं हम WILP programme क्या है। WILP हम पहले ही बताया वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम है। इसका जो हाईलाइटेड प्रोग्राम है इसमें यही है कि M.Tech sponsor करती है। M.Tech sponsor करती है, इसका मतलब M.Tech का आपका जितना भी फी होगा वो स्पॉन्सर्ड करती है विप्रो, यानी कि कंपनी आपको पे करेगी। तो ये कंपनी आपको M.Tech कराएगी नहीं, कंपनी M.Tech कराती है BITS Pilani जो है यूनिवर्सिटी राजस्थान में, वहाँ से। लेकिन जितना भी यूनिवर्सिटी का जो फी होता है M.Tech का वो टोटल विप्रो देती है। तो इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो आप BCA या फिर BSc का स्टूडेंट है, आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑफर होगा कि आप इसमें अपना करियर बना सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन क्या है, आप BCA या फिर BSc के स्टूडेंट इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। आप 10th पास होना चाहिए, 12th pass and graduation, यानी कि आपका जो बैचलर डिग्री है, अगर आप बैचलर डिग्री है तो जिसमें आप अगर BCA के स्टूडेंट हैं तो आप 5th या 6th same में है तो भी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर BSc के स्टूडेंट हैं, BSc के स्टूडेंट यानी कि आप कंप्यूटर साइंस से हैं, Information टेक्नोलॉजी से या फिर मैथमेटिक्स से हैं तो इसमें आप दे सकते हैं। नेक्स्ट है अदर क्राइटेरिया। अदर क्राइटेरिया क्या है कि आप अगर BSc के स्टूडेंट, अगर BCA का है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप BSc के स्टूडेंट हैं तो आपका कोर मैथमेटिक्स होना नेसेसरी है। उसके बाद बिजनेस मैथ से नहीं हो सकता है, आपका मैक्सिमम 3 ईयर का होना चाहिए एजुकेशन गैप, और आपका जो है ग्रेजुएशन यानी कि BCA या फिर BSc कर रहे हैं तो 3 ईयर के अंदर कंप्लीट होना चाहिए। इसमें गैप कोई ईयर गैप नहीं होना चाहिए या फिर कोई सेमेस्टर गैप नहीं होना चाहिए। और 10th 12th जो है या ग्रेजुएशन आपका सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट से होना चाहिए। यहाँ पे डायरेक्ट लिखा है ऑल एरियाज, आपका जो बैकलॉग होगा तो बैकलॉग नहीं होना चाहिए, यानी कि कोई भी सेमेस्टर बैक या कोई भी सेमेस्टर ईयर बैक नहीं होना चाहिए। ये क्राइटेरिया हो गया। अब देखते हैं कि सैलरी इसका क्या है। सैलरी इसमें है फर्स्ट ईयर है 15, सेकेंड ईयर है 17, थर्ड ईयर है 19 और फोर्थ ईयर है 23। और इसमें ESIS है जो एम्प्लॉय सिक्योरिटी इंश्योरेंस होता है वो आपको भी मिलेगा, और फोर्थ ईयर का इंक्लूड नहीं किया है, जिसमें ये आपका सैलरी हो गया। अब एग्रीमेंट, सबसे बड़ी बात आती है इसमें कि एग्रीमेंट आपको 5 ईयर का एग्रीमेंट बनाना पड़ेगा, यानी कि 4 ईयर का आपका जो M.Tech कराएगा तो उसमें जितना भी आपकी क्लासेज हो या फिर बुक्स हो, टोटल खर्चा, यूनिवर्सिटी फ़ी, टोटल खर्चा आपको विप्रो देगी। लेकिन आपको एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा कि आप 5 ईयर wipro company में वर्क करेंगे, यानी कि आपका मंडे टू फ्राइडे वर्क होगा, सैटरडे संडे वीकेंड पे आपका एक दिन क्लास होगा, ऑनलाइन क्लासेस देगी जो यूनिवर्सिटी देगी। तो 4 ईयर का है, 1 ईयर आपको कंपनी में काम करना पड़ेगा। अगर आप ये एग्रीमेंट साइन करते हैं तब इसमें इन करते हैं क्वालिफिकेशन के बाद, लेकिन अगर बीच में अगर आप छोड़ना चाहते हैं तो आपको पेनल्टी के साथ छोड़ सकते हैं, लेकिन M.Tech आपको तब नहीं मिलेगा अगर 1 साल या 2 साल करते हैं फिर भी। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सिलेक्शन 3 स्टेज में होता है। पहला होता है ऑनलाइन असेसमेंट का, जो कि 80 मिनट का होता है। उसके बाद होता है टेक्निकल इंटरव्यू, फिर HR interview. तो ऑनलाइन असेसमेंट में होता है कि आपका 20 नंबर रहेगा रीजनिंग से, 20 नंबर इंग्लिश से और 20 नंबर मैथ से, ये नेसेसरी है। इसके बाद आपका 20 मिनट का होता है एक written test, written communication test, जिसमें आपको कोई एक टॉपिक दिया जाएगा जिसमें 180 वर्ड में आपको लिखना है, वो भी 20 मिनट में। इसके लिए आपका टाइपिंग स्पीड सफिशिएंट यानी कि इनफ होना चाहिए लिखने के लिए, क्योंकि आपको 20 मिनट दिया जाएगा और एक कोई टॉपिक दिया जाएगा जिसमें आपको मिनिमम 180 लिखना ही पड़ेगा, नहीं तो आप उससे पहले सबमिट नहीं कर सकते 180। उसके बाद अगर ये क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसका टेक्निकल इंटरव्यू होता है, जिसमें आपको जावा ओप्स, अगर BCA student है तो मैं BCA का था तो मैं अपना एक्सपीरियंस नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा डिटेल्स में। इसमें बस बेसिक बता देता हूं कि अगर टेक्निकल इंटरव्यू में आप होते हैं तो जावा ओप्स के बारे में, या फिर कोई आप प्रीवियस 5th या 6th same में है तो आप कोई प्रोजेक्ट ज़रूर किए होंगे अपने फाइनल सेमेस्टर या फाइनल ईयर के लिए, तो उसमें आपको उसी प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जाएगा कि आप उसमें क्या क्या बनाए, क्या क्या किए, किससे हेल्प लिया, आपका गाइडर कौन था उसके बारे में, या फिर जावा ओप्स के अगर जावा यूज किए हैं, या फिर HTML या C, C++, बस इसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से ही आपका क्वेश्चन रहेगा। और उसके बाद होता है HR interview. HR interview ज़्यादा हार्ड नहीं है, बस आपका बेसिक Information पूछा जाएगा, बस इसका यही सिलेक्शन प्रोसेस था। मेरा इसमें सिलेक्शन हो चुका है, बट अपॉइंटमेंट लेटर अभी तक नहीं मिला है।
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गया है, जल्द ही मिल जाएगा। इसलिए इस पर और फिर देखते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे कि अगर ऑनलाइन असेसमेंट निकालना है या फिर टेक्निकल इंटरव्यू या फिर HR, तो उसमें कैसी तैयारी होनी चाहिए जिससे हम क्रैक कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.